Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। आजकल के तनाव भरी जिंदगी में सिर दर्द होना आम बात है। हर उम्र के लोग अक्सर इसकी शिकायत करते हैं। कभी-कभी तो सिर दर्द ऑफिस में ही शुरू हो जाता है। लगातार कंप्यूटर के सामने बैठकर आंखें गड़ाए रखने के कारण ऐसा होता है। कभी-कभी मामूली कारणों जैसे मानसिक तनाव, थकान, सर्दी, जुकाम, बुखार आदि से भी सिर दर्द हो सकता है। मगर माइग्रेन से हमारे सिर के एक भाग में लगातार दर्द होता है। सर दर्द दूर करने के लिए लोग कई तरह की दवाइयां भी लेते हैं। इससे छुटकारा पाने में योग काफी मददगार साबित होता है। योग के कुछ आसन प्रतिदिन 20 से 30 मिनट तक करके सिर दर्द और माइग्रेन से मुक्ति पाई जा सकती है। चलिए जानते हैं कौन से हैं वो योगासन। वज्रासन। वज्र यानी कठोर, इसलिए वज्रासन से शरीर को मजबूती मिलती है। आसन बिछाकर उस पर घुटनों को मोड़कर इस तरह से बैठें कि पैरों के पंजे पीछे की ओर हो जाएं और नितंब दोनों एड़ियों के बीच में आ जाए। अब दोनों पैरों के अंगूठे आपस में मिलाकर रखें। एड़ियों में अंतर रहे इसका भी ध्यान रखें। इसके बाद अपने दोनों हाथों को घुटनों पर रखें। ध्यान रखें कि आपका शरीर बिल्कुल सीधा रहे। अब हाथों को और शरीर को ढीला छोड़ दें। इसके बाद आंखें बंद रखें और सांस लें और छोड़ दें। इस अवस्था में कुछ देर यूं ही बैठे रहें। ऐसा हर रोज खाने के बाद करें। चंद्रभेदी प्राणायाम। पद्मासन में बैठें। गर्दन, कमर बिल्कुल सीधी रखें। दाएं हाथ के अंगूठे से दाहिनी नाक को बंद करें। फिर नाक के बाएं छिद्र से सांस भरें और दाएं हाथ की उंगलियों से नाक को बंद करते हुए दाईं ओर से श्वास बाहर निकालें। इस प्राणायाम को 12 से 15 बार करें। हस्तपदासन। सबसे पहले जमीन पर एक आसन बिछा लें। इसके बाद सीधे खड़े हो जाएं। अब पैरों को एक दूसरे से दूर ले जाएं। इसके बाद अपने दोनों हाथों को एक सीध में ऊपर की तरफ ले जाइए। अब आप अपने हाथों को धीरे-धीरे पैरों तक ले जाएं और जमीन को छुएं और अपने सिर को घुटनों से लगाने की कोशिश करें। साथ ही साथ अपनी उंगलियों के पोरों के जरिए भी जमीन को छूने की कोशिश करें। जब आप हस्तपादासन योग को कर रहे हों तब अपनी सांसों को सामान्य ही रखें। हस्तपादासन को दिन में दो बार करें। सेतु बांधना। सेतु बांधना करने के लिए अपने शरीर के बल लेट जाएं। अब घुटनों को मोड़ लें। घुटनों और पैरों को एक सीध में रखते हुए दोनों पैरों को एक दूसरे से 10 से 12 इंच दूर रखते हुए फैला लें। हाथों को शरीर के साथ रख लें। हथेलियां जमीन पर रहें। सांस लेते हुए धीरे से अपने पीठ के निचले, मध्य और फिर सबसे ऊपरी हिस्से को जमीन से उठाएं। धीरे से अपने कंधे को अंदर की ओर लें। बिना ठोड़ी को हिलाए अपनी छाती को अपनी ठोड़ी के साथ लगाएं और अपने कंधों, हाथों व पैरों को अपने वजन का सहारा दें।
शरीर के निचले हिस्से को इस दौरान स्थिर रखें। दोनों जंघा इस दौरान एक साथ रहेंगी। चाहे तो इस दौरान आप अपने हाथों को ज़मीन पर दबाते हुए शरीर के ऊपरी हिस्से को उठा सकते हैं। अपनी कमर को अपने हाथों द्वारा सहारा भी दे सकते हैं। आसन को एक से दो मिनट बनाए रखें और सांस छोड़ते हुए आसन से बाहर आ जाएँ। मर्जरियासन। अपने घुटनों और हाथों के बल आएँ और शरीर को एक मेज की तरह बना लें। अपनी पीठ से मेज का ऊपरी हिस्सा बनाएँ और हाथ और पैर से मेज के चारों पैर बनाएँ। अपने हाथ कंधों के नीचे रखें, हथेलियाँ ज़मीन से चिपकाए हुए रखें और घुटनों में पुट्ठों जितना अंतर रखें। गर्दन सीधी, नज़रें सामने रखें। सांस लेते हुए अपनी ठोड़ी को ऊपर की ओर, सर के पीछे की ओर ले जाएँ। अपनी नाभि को ज़मीन की ओर दबाएँ और अपनी कमर के नीचे के हिस्से को छत की ओर ले जाएँ। फिर अपने दोनों पुट्ठों को सिकोड़ लें। इस स्थिति को बनाए रखें और लंबी गहरी सांस लेते और छोड़ते रहें। अब इसकी विपरीत स्थिति करें। सांस छोड़ते हुए ठोड़ी को छाती से लगाएँ और पीठ को धनुष आकार में जितना ऊपर हो सके उतना उठाएँ। पुट्ठों को ढीला छोड़ दें। इस स्थिति को कुछ समय तक बनाए रखें और फिर पहले की तरह मेज की स्थिति में आ जाएँ। इस प्रक्रिया को पाँच से छह बार दोहराएँ और फिर विश्राम करें। शवासन। इसमें पीठ के बल लेट जाएँ। दोनों पैरों के बीच एक से दो फुट का फासला रखें। दोनों हाथ जांघों के पास और दोनों हथेलियाँ ऊपर की ओर हों। इस आसन में हम अपने पूरे शरीर को आराम देते हैं और अपना सारा ध्यान सांस लेने और छोड़ने में लगाते हैं। इससे हम अपने अंतर्मन से शरीर के एक एक अंग का अवलोकन करते हैं। इन आसनों को नियम पूर्वक करने से आपको माइग्रेन के अलावा मानसिक तनाव से भी छुटकारा मिल सकता है। इसके अतिरिक्त अच्छे कार्यक्रमों को देखें, समय समय पर अवकाश लें, शांतिप्रद संगीत का आनंद लेना, प्रातः एवं सायंकाल प्रकृति का आनंद लेना आदि मसल्स पर शांतिकारक प्रभाव डालते हैं। डिप्रेशन किसी बीमारी का नाम नहीं है। ये एक ऐसी मानसिक हालत होती है जिसमें इंसान की सोचने समझने की शक्ति कम हो जाती है। वो किसी भी प्रकार का सही डिसीज़न नहीं ले सकता है। देखा जाए तो आज के दौर में डिप्रेशन ने एक बीमारी का रूप धारण कर लिया है, जिसने बच्चों से लेकर बूढ़ों को अपनी चपेट में ले लिया है। इसका मुख्य कारण होता है दुख। जब भी हम अधिक दुखी हो जाते हैं तो हम अपना मानसिक संतुलन खो देते हैं, जिसके कारण हम डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। डिप्रेशन में आने के बाद लोगों में चिड़चिड़ापन आ जाता है और साथ ही ये दिमाग की शारीरिक और मानसिक स्थिति को भी प्रभावित करता है। आज हम आपको कुछ ऐसे प्राकृतिक और आयुर्वेदिक उपचार बताएँगे जिसको करके आप आसानी से डिप्रेशन से बाहर निकल सकते हैं। तो आइए जानते हैं पहले कुछ प्राकृतिक उपायों के बारे में। अच्छे दोस्त बनाएँ और परिवार और दोस्तों के साथ वक्त बिताएँ। अपना पसंदीदा कार्य करें और अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा व्यस्त रखने का प्रयास करें।
व्यायाम या योग का अभ्यास करें ताकि मन मस्तिष्क में सकारात्मक ऊर्जा का प्रसार हो। आत्मविश्वास बनाए रखें और नकारात्मकता से दूर रहें और हमेशा पॉजिटिव सोचें और खुश रहें। हमेशा पूरी आठ घंटे की नींद लें, क्योंकि ऐसा करने से आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तनाव की अवस्था में आठ से दस बार लंबी सांस लें और छोड़ें। इससे आपकी हार्ट बीट नॉर्मल हो जाएगी और आप टेंशन फ्री हो जाएँगे। अपने डर पर काबू पाने का प्रयास करें। आप घर के पास के पार्क या शहर के किसी दर्शनीय स्थल पर घूमने जा सकते हैं। तनाव से मुक्ति के लिए अपनी पसंदीदा खुशबू सूंघें। ये आपके तनाव को कुछ समय के लिए दूर कर सकती है। चलिए अब जानते हैं कुछ आयुर्वेदिक उपचारों के बारे में। इलायची एक प्राकृतिक एंटी डिप्रेसेंट है। इसकी चाय मन को प्रभावित करती है और मूड को खुश करने में मदद भी करती है। लगभग डेढ़ ग्राम इलायची पाउडर और पानी का काढ़ा बना लें और प्रतिदिन एक ग्लास का सेवन करें। आप स्वाद के लिए चीनी का भी उपयोग कर सकते हैं। नहाने के पानी में इलायची के तेल को थोड़ा सा डालकर स्नान करें। ये तनाव को कम करने और निराशा से लड़ने में मदद करता है। तुलसी की 10 से 12 पत्तियों को दिन में दो बार चबाने से तनाव को दूर किया जा सकता है। इसके अलावा तुलसी की पत्तियों के साथ चीनी, दालचीनी और सूखे अदरक की जड़ों के साथ पानी डालकर एक मिश्रण तैयार कर लें। इस मिश्रण का सेवन दिन में पाँच बार करें। इसका उपयोग करने से भी आप डिप्रेशन से बाहर आ सकते हैं। लाल गुलाब डिप्रेशन पर काबू पाने में आपकी मदद कर सकता है। इसके लिए 250 मिलीलीटर पानी में 25 से 30 गुलाब की पंखुड़ियों को डालकर उबाल लीजिए। आप चाहें तो स्वाद के लिए मिश्री का उपयोग भी कर सकते हैं। प्रतिदिन दो बार इस काढ़े को पिएँ। डिप्रेशन से छुटकारा पाने के लिए आप नींबू बाम की चाय का सेवन भी कर सकते हैं या फिर आप अरोमा थेरेपी के लिए इसके तेल का उपयोग कर सकते हैं। इसकी आकर्षक सुगंध उदास मन को ठीक करती है और मन को सुखदायक प्रभाव देती है। काली मिर्च का सेवन करने से तनाव कम होता है और कल्याण की भावना पैदा हो जाती है, जिससे चिंता और उदासी कम हो जाती है। इसलिए अपने दैनिक भोजन में काली मिर्च का उपयोग करना ना भूलें। तनाव और चिंता से राहत पाने के लिए ब्राह्मी की पत्तियों को चबाएँ। ब्राह्मी में कुछ ऐसे सक्रिय तत्व मौजूद होते हैं जो हमारे शरीर के हार्मोन पर सकारात्मक प्रभाव डालते हैं, जिससे हमारा दिमाग शांत हो जाता है। हल्दी सीजनल डिप्रेशन में प्रभावी ढंग से उपचार करने में मदद करती है। यदि आप मौसम परिवर्तन के साथ उदास रहने लगते हैं, तब आप गर्म दूध में हल्दी डालकर ले सकते हैं। इसका सेवन कम से कम एक सप्ताह तक अवश्य करना चाहिए। जटामासी डिप्रेशन को दूर करने वाली एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है। ये जड़ी बूटी डिप्रेस करने वाली भावनाओं को मन से दूर करने में मदद करती है। अश्वगंधा अवसाद के लिए सबसे अच्छा आयुर्वेदिक उपाय है। प्रतिदिन शहद के साथ एक चम्मच अश्वगंधा का सेवन करें। ये अवसाद जैसी समस्या को दूर करेगा।
कद्दू के बीज प्राकृतिक रूप से अवसाद को खत्म करने में लाभदायक हैं। इसके लिए आप प्रतिदिन दो ग्राम कद्दू के बीज का सेवन करें। ये मूड को खुश रखने में मदद करता है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Ayurveda Home Care. धन्यवाद।